नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation Bharat में हूं राकेश। पटना के MP-MLA Court में आज आरजेडी सुप्रीमो Lalu Yadav की पेशी होनी है। यह मामला एक आपराधिक केस से जुड़ा हुआ है जिसमें मानहानि का केस लगातार चल रहा है और इसके खिलाफ लालू प्रसाद यादव के ऊपर प्रोडक्शन वारंट भी जारी किया गया है। यह मामला विशेष न्यायाधीश राजीव नयन की अदालत में चल रहा है। आपको बता दें चले कि वर्ष 2017 में भागलपुर के एक रिटायर सरकारी अधिकारी ने उदयकांत मिश्रा ने लालू प्रसाद यादव के ऊपर इस बात का आरोप लगाया था कि उन्होंने उस दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ गलत शब्दों की बयानबाजी की और इसी को लेकर उन्होंने एक न्यायालय में लालू प्रसाद यादव के खिलाफ मुकदमा दायर किया, जिसकी सुनवाई आज होनी है। क्या है ये पूरा मामला, आइए विस्तार से हम आपको बताते हैं।
सोमवार 2 दिसंबर को आरजेडी सुप्रीमो Lalu Yadav की MP-MLA Court में पेशी होनी है। दरअसल मामला है मानहानि के एक आपराधिक केस का, जिसमें Lalu Yadav के खिलाफ प्रोडक्शन वारंट जारी किया गया है। ये मामला विशेष न्यायाधीश राजीव नयन की अदालत में चल रहा है। आपको बता दें कि चारा घोटाला मामले में लालू प्रसाद यादव रांची के बिरसा मुंडा जेल में न्यायिक हिरासत में है। आपको बता दें कि Patna MP-MLA Court में चल रहे मानहानि के आपराधिक मुकदमे की सुनवाई उनकी उपस्थिति के लिए लंबित चल रही है। इस मामले के परिवादी भागलपुर निवासी एक रिटायर अधिकारी उदयकांत मिश्रा हैं। उन्होंने लालू प्रसाद यादव पर वर्ष 2017 में एक परिवाद मुकदमा दायर किया था। इसके साथ ही नीतीश के खिलाफ गलत बयान देने का आरोप है। लालू प्रसाद पर सीएम नीतीश कुमार के खिलाफ गलत बयानबाजी का आरोप लगाया गया है। आरोप है कि भागलपुर की सभा में लालू ने सीएम नीतीश के खिलाफ गलत बयानबाजी किया था। इस मामले में रिटायर्ड अधिकारी उदयकांत मिश्रा ने याचिका दायर की थी। दरअसल भागलपुर की एक सार्वजनिक सभा में लालू प्रसाद ने बिहार के सीएम नीतीश कुमार को कहा था कि जब भी आते हैं उन्हीं के घर ठहरते हैं। उन्होंने अरबों रुपए के सृजन घोटाले के मामले में उनको बदनाम करने की बात कही। उन्होंने ये भी कहा था कि वादी सृजन घोटाले के आरोपितों का संरक्षक है। इस मानहानि के मुकदमे में कोर्ट ने गवाहों के बयान और उपलब्ध साक्ष्य के आधार पर आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के खिलाफ मानहानि का संज्ञान लिया है।
और Nation Bharat में खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। खबरों में अपडेट बने रहने के लिए देखते रहे Nation Bharat. साथ ही हमारे चैनल को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर जरूर करें। नमस्कार।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।